1960 की epic drama historical film Mughal e Azam भला किसने नहीं देखी। इस फ़िल्म में सलीम की मां जोधाबाई का बेहतरीन रोल निभाया था दुर्गा खोटे ने। दुर्गा खोटे हिंदी सिनेमा के शुरुआती दौर की सबसे रईस, पढ़ी लिखी और इज्जतदार खानदान से ताल्लुक़ रखने वाली हीरोइन थी। एक दौर में सिनेमा को महिलाओं के लिए असभ्य पेशा माना जाता था। ऐसे में पुरुष ही महिलाओं के किरदार भी निभाते थे। उस दौर में पति की मौत के बाद अपने दो बच्चों की परवरिश के लिए दुर्गा मजबूरन फ़िल्मों में आई। छब्बीस साल की विधवा दुर्गा जब फ़िल्मों में आई तो समाज ने उनका जमकर विरोध किया, लेकिन दुर्गा ने अपने हुनर से खुद को सिनेमा में स्थापित करने के साथ साथ महिलाओं के लिए सिनेमा के रास्ते खोले। वहीं पहली बोलती मराठी फ़िल्म, पहली दो भाषाओं में बनी फ़िल्म और पहली फ्रीलांस एक्ट्रेस बनकर दुर्गा ने कई बार इतिहास रचा। कहा जाता है कि दुर्गा इतनी साहसी महिला थी कि एक बार एक क्रू मेंबर को बचाने के लिए चीते से लड़ पड़ी थी, लेकिन वो तब टूट गई जब उन्होंने अपने जवान बेटे को खो दिया। दुर्गा तब भी नहीं रुकी और फिर पर्दे की सबसे फ़ेमस माँ बनी। बात है 14 जनवरी 1905 की। गोवा के कोंकणी ब्राह्मण परिवार में पांडुरंग सामराव लाड और मंजुलाबाई के घर दुर्गा खोटे का जन्म हुआ था। जन्म के समय उन्हें बीटा लाड नाम दिया गया था, जिनकी परवरिश कांदेबड़ी के एक समृद्ध परिवार में हुई। गुलाम भारत के उस दौर में लड़कियों की या तो कम उम्र में ही शादी करवा दी जाती थी या उन्हें घर की चार दीवार के भीतर पर्दे में रखा जाता था। हालाँकि इज्जतदार और रईस खानदान से ताल्लुक़ रखने वाली दुर्गा को पढ़ाई की आज़ादी थी। कैथेड्रल हाई स्कूल से स्कूलिंग पूरी करने के बाद दुर्गा ने सेंट जेवियर कॉलेज से बीए की डिग्री हासिल करने के लिए दाखिला लिया था। पढ़ाई पूरी होते ही उससे पहले उनकी शादी खोटे परिवार के इकलौते बेटे विश्वनाथ खोटे से करवा दी गई। विश्वनाथ एक मैकेनिकल इंजीनियर थे, जिन्होंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की थी। अपर मिडिल क्लास वाले खोटे परिवार में ज़्यादातर लोग मॉडर्न और अंग्रेजी बोलने वाले थे, जिनके पूर्वज बैंकर हुआ करते थे। टीन एज में शादी के बाद दुर्गा खोटे ने अपनी बीए डिग्री हासिल की और फिर घर गृहस्थी में लग गई। जब दुर्गा ने दो बेटों को बकुल और हिरन को जन्म दिया तो उनका परिवार संपन्न हो गया। दोनों खुशी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे कि अचानक एक दिन एक हादसे में दुर्गा के पति विश्वनाथ का निधन हो गया। महज 26 साल की उम्र में दुर्गा का हंसता खेलता परिवार बिखर चुका था।
पति की मौत के बावजूद दुर्गा अपने दोनों बेटों के साथ ससुराल में रहीं। जब कुछ महीनों बाद उनके ससुर भी गुजर गए तो उनके परिवार का खर्चा कुछ रिश्तेदार मिलकर उठाते थे। घर चलाने के खर्चे के साथ साथ दुर्गा के परिवार को ताने भी मिलते थे। इससे तंग आकर एक दिन दुर्गा ने खुद कमाने का फैसला किया। पढ़ी लिखी थी तो वो आस पड़ोस के बच्चों को घर बुलाकर ट्यूशन देने लगी। इसी बीच दुर्गा की बहन शालिनी ने उन्हें बताया कि प्रभास फ़िल्म कंपनी में काम करने वाले उनके दोस्त जेबीएच वीडियो का फ़िल्म फरेबी जाल के लिए अंग्रेज़ी बोलने वाले लड़की की तलाश कर रहे हैं। ये रोल पहले शालिनी को ही मिला था, लेकिन उन्होंने अपनी बहन के नाम का सुझाव दे दिया। उस जमाने में पढ़ी लिखी और फर्राटेदार अंग्रेज़ी बोलने वाली लड़कियाँ सिर्फ़ विदेशी ही हुआ करती थीं, तो दुर्गा को ये रोल आसानी से मिल गया। ब्राह्मण परिवार की विधवा दुर्गा को जब फ़िल्म में काम मिला तो परिवार और समाज ने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई। इसकी दो वजह थी। पहली कि वो एक इज्जतदार खानदान से थी और सिनेमा में काम करना एक असभ्य पेशा माना जाता था, जिसकी तुलना वेश्यावृत्ति से होती थी और दूसरा कारण था उनका विधवा होना। समाज के विरोध के बावजूद दुर्गा ने अपने बेटों और आर्थिक तंगी को खत्म करने के लिए फ़िल्मों में काम किया। पहली फ़िल्म के बाद दुर्गा सिनेमा से दूरी बनाना चाहती थी, लेकिन वी शांताराम के कहने पर उन्होंने काम करना जारी रखा। प्रभात फ़िल्म कंपनी प्रोडक्शन की दूसरी फ़िल्म माया मछिंद्री में दुर्गा खोटे ने रानी का रोल प्ले किया, जिसका पालतू जानवर चीता था। फ़िल्म की शूटिंग महाराष्ट्र के कोल्हापुर में हुई थी। शूटिंग के दौरान सेट पर कई चीते लाए गए थे, जिनके साथ उनकी ट्रेनर भी सेट पर मौजूद रहते थे। एक दिन सेट पर ट्रेनर का ध्यान हटने से एक चीता बेकाबू हो गया और एक क्रू मेंबर पर झपट पड़ा। ये देखते ही दुर्गा ने बिना अपनी जान की परवाह किए सीधे चीते से झपट पड़ी और उस पर काबू पाया। दुर्गा का साहस देखकर सेट पर हर कोई उनकी वाहवाही कर रहा था। फ़िल्म फरेबी जाल और माया मछिंद्री के बाद आखिरकार दुर्गा खोटे को वो मौका मिला जिसका उन्हें इंतज़ार था। वो प्रभात फ़िल्म कंपनी 1932 की पहली साउंड फ़िल्म अयोध्याचा राजा में बतौर हीरोइन नज़र आई। ये मराठी सिनेमा की पहली बोलती फ़िल्म थी। फ़िल्म मराठी और हिंदी भाषा में बनाई गई थी, जिससे ये भारत की पहली दो भाषाओं में बनी फ़िल्म भी है। ये फ़िल्म दुर्गा खोटे और भारतीय सिनेमा के लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुई। ब्राह्मण रईस परिवार की दुर्गा के बाद से ही अपर क्लास की महिलाओं के लिए भारतीय सिनेमा के रास्ते खुले।
दुर्गा खोटे को फ़िल्मों में लाने का क्रेडिट प्रभात फ़िल्म कंपनी को दिया जाता है। सिनेमा के शुरुआती दौर में सभी कलाकारों को कॉन्ट्रैक्ट के तहत प्रोडक्शन कंपनी से जोड़ा रखा जाता था। प्रोडक्शन कंपनियाँ कलाकारों से कुछ निर्धारित सालों का कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाती थी। ऐसे में वो कलाकार उस समय पर किसी दूसरे प्रोडक्शन के साथ काम नहीं कर सकते थे। लेकिन दुर्गा खोटे ने ये ट्रेंड तोड़ दिया। प्रभात कंपनी के साथ मंथली सैलरी पर काम करते हुए उन्होंने स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट के तहत new theatre company, East India film company और प्रकाश पिक्चर्स के साथ भी काम किया। ऐसे में वो इंडिया सिनेमा की पहली फ्रीलांस एक्ट्रेस बनी। 1936 की फ़िल्म अमर ज्योति में दुर्गा खोटे ने समुद्री डाकू सौदामनी का बेहतरीन रोल निभाया था। ये पहली भारतीय फ़िल्म है जिसका प्रीमियर वेनिस फ़िल्म फेस्टिवल में हुआ था। इसके बाद दुर्गा ने उन्नीस सौ सैंतीस की फ़िल्म साथी प्रोड्यूस और डायरेक्ट की। एक साथ ये दो काम करने वाले दुर्गा पहली एक्ट्रेस थीं। उनका बड़ा बेटा हरिन महज 40 साल का था जब उनका अचानक निधन हो गया। बेटे की मौत का सदमा दुर्गा खोटे के लिए झकझोर देने वाला था। उन्होंने अपने बेटे की मौत के बाद फ़िल्मों से ब्रेक लिया था। हरिन अपने पीछे एक विधवा विजय और दो छोटे बच्चों को छोड़ गए थे। दुर्गा ने खुद उनकी ज़िम्मेदारी उठाई और कुछ समय बाद उन्होंने विजय की दूसरी शादी करवा दी। विजय आज एक मशहूर मराठी फ़िल्म मेकर हैं। बढ़ती उम्र और ढलते शरीर के साथ दुर्गा ने कुछ समय बाद बतौर कैरेक्टर आर्टिस्ट काम करना शुरू कर दिया। फ़िल्म मुगल ए आज़म में जोधाबाई का किरदार हो, बॉबी में डिम्पल की दादी का रोल हो, अभिमान में आंटी का रोल हो या फिर विदाई में माँ का रोल हो, इन सभी फ़िल्मों से दुर्गा खोटे ने अपने अभिनय की गहरी छाप छोड़ी है। करीब 200 फ़िल्मों का हिस्सा रही दुर्गा खोटे ने 80 के दशक में प्रोडक्शन में ध्यान दिया और कई बेहतरीन शॉर्ट फ़िल्में और डॉक्यूमेंट्रीज बनाई। दूरदर्शन के मशहूर शो बागले की दुनिया को दुर्गा खोटे ने प्रोड्यूस किया था। ज़िंदगी के आखिरी दौर में दुर्गा खोटे ने मराठी भाषा में अपनी आत्मकथा मी दुर्गा खोटे लिखी थी। कुछ सालों बाद 1990 में इसे इंग्लिश में आई दुर्गा खोटे नाम से ट्रांसलेट किया गया था। अपनी बायोग्राफी में दुर्गा खोटे ने अपनी कई अधूरी ख्वाहिशों का ज़िक्र किया था। एक हिस्से में उन्होंने लिखा था, मेरे मिशन तो बहुत हैं, लेकिन अब ताकत नहीं बची है। अब मेरी उम्र पिचासी साल हो चुकी है। अब कुछ करने की हिम्मत नहीं रही। ख्वाहिशें तो बहुत हैं, हर वक्त जहन में कल्पनाएँ आती हैं, लेकिन कुछ कर नहीं सकती। बायोग्राफी लिखने के बाद दुर्गा खोटे मुंबई के करीब अलीबाग में रहने चले गई। अगले ही साल 22 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को दुर्गा का छियासी साल की उम्र में निधन हो गया।
भारतीय सिनेमा में 50 सालों तक दिए गए दुर्गा खोटे के योगदान के लिए उन्हें कई अवार्ड्स और सम्मान दिए गए। साल 1942 और 1943 में उन्हें फ़िल्म चरणों की दासी और भरत मिलाप के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया था। इसके बाद उन्हें उन्नीस सौ अट्ठावन में संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ अड़सठ में दुर्गा खोटे को पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। वहीं फ़िल्म विदाई के लिए Filmfare best supporting actress का अवार्ड दिया गया था। उन्नीस सौ तिरासी में उन्हें दादा साहेब फाल्के अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। वो ये सम्मान हासिल करने वाली भारत की चौथी महिला हैं। दुर्गा खोटे ने न सिर्फ़ महिलाओं के लिए सिनेमा में जगह बनाना आसान किया, बल्कि वो अपने कई रिश्तेदारों के लिए भी प्रेरणा बनी। उनके दिवंगत पति विश्वनाथ खोटे के भाई नंदू खोटे भी साइलेंट फ़िल्मों के एक्टर रहे थे। नंदू के बेटे बिजू खोटे और बेटी सुभा खोटे भी इंडियन सिनेमा का जाना पहचाना नाम है। बिजू खोटे ने फ़िल्म शोले में कालिया का यादगार रोल प्ले किया था। आज भी जब कभी इंडियन सिनेमा के इतिहास की सबसे मशहूर माँ की ज़िक्र होता है तो दुर्गा खोटे का नाम इसमें ज़रूर शामिल किया जाता है।